एक समय की बात है जब एक छोटे से गांव में एक राजा नाम के एक युवक रहता था। उसका नाम Raja Dilip था। यह गांव उसके परिवार की पीढ़ियों से चली आ रही समृद्धि और संपन्नता के साथ बढ़ रहा था। Raja Dilip ने अपने पिता से जीने की सीख ली थी, जो नेतृत्व, न्याय और दया के उदाहरण स्थापित किया करते थे। Raja Dilip बुद्धिमान और उदार व्यक्तित्व के साथ नजर आते थे। उनका जीवन गांव के लोगों की सेवा में समर्पित था। वे अपने गांव को और भी सशक्त और समृद्ध बनाने के लिए प्रतिबद्ध थे। एक दिन गांव में एक बड़ी समस्या आई। गांव के पानी की संवर्धन योजना में कुछ गड़बड़ी हो गई थी और पानी की आपूर्ति कम हो गई थी। गांव के लोगों को प्यास और कमी की मुसीबत से गुजरना पड़ रहा था। Raja Dilip को इस समस्या का समाधान ढूंढने का काम सौंपा गया। उन्होंने गांव के निवासियों के साथ मिलकर समस्या के संभावित हल के बारे में चर्चा की। Raja Dilip ने एक प्रोजेक्ट तैयार किया और सरकार से आवश्यक धन का आवेदन किया। उनकी मेहनत और दृढ़ संकल्प से उन्होंने अंततः एक प्रभावी पानी संवर्धन योजना को शुरू किया। इस परियोजना के द्वारा पानी की आपूर्ति और व्यवस्था में सुधार हुआ और गांव के निवासियों को पानी की समस्या से निपटने के लिए एक स्थायी समाधान प्राप्त हुआ। Raja Dilip की यह पहल न केवल गांव के लिए बल्कि पूरे राज्य के लिए एक उत्कृष्ट उदाहरण बनी। उनकी साहसिकता और नेतृत्व की प्रशंसा राज्य के अन्य क्षेत्रों में भी हुई। Raja Dilip का यह कार्यक्रम उनके नेतृत्व और उद्यम की सराहना करता है और उन्हें एक सच्चे नेता के रूप में माना जाता है। Raja Dilip की यह पहल दिखाती है कि एक नेता होने के लिए उत्साह, साहस और उद्यम की आवश्यकता होती है।